दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही चैनल Massab ki Pathshala में। देखिए, आज ये सेशन हुआ था महानिदेशक महोदय का, तो क्या चीज़ें आपके मतलब की हैं उनको आपको ध्यान से सुनना है और ध्यान से देखना है। इस पर आपको वीडियो पर बहुत ध्यान देना है, नहीं तो आपको गड़बड़ी हो जाएगी। और बहुत सारे टीचर्स को पहले भी कन्फ्यूजन था और अभी भी कन्फ्यूजन बना ही रहेगा, कभी दूर नहीं होगा। इसलिए इस वीडियो को ध्यान से सुनिए, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं है। एक तो सबसे पहले हम देखेंगे कक्षा शिक्षण हेतु वार्षिक कैलेंडर, कौन सी कक्षा को किस किताब से पढ़ाना है, हेडमास्टर को क्या सावधानी बरतनी है, प्रत्येक कक्षा के लिए अगर एक से कम अध्यापक हैं या एक से ज़्यादा अध्यापक हैं तो क्या करना है, और समृद्ध कार्यक्रम कितने दिनों का है। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कक्षा शिक्षण हेतु वार्षिक कैलेंडर। प्राथमिक विद्यालय के लिए है ये, मार्च 2021 से लेके मार्च 2022 तक। इसका मतलब पूरी साल के लिए है। मार्च 2021 निकल गया है। मार्च 2021 में आपने क्या किया था कि कक्षा एक को समृद्ध संदर्शिका कक्षा एक की तरह पढ़ाया था, है ना। कक्षा दो, तीन, चार, पाँच को जो ये सारे कक्षाओं को आपने क्या किया था कि ये शून्य सप्ताह की तरह आपने सभी को पढ़ाया एक ही तरीके से, और फिर आपने बेसलाइन आकलन कर लिया। शून्य सप्ताह में आपको बेसलाइन आकलन करना था। अब देखिए, अप्रैल 2021 आएगा। अप्रैल 2021 से जुलाई 2021 तक कक्षा एक को छोड़कर आपको सभी में समृद्ध हस्त पुस्तिकाएं चलानी हैं। समृद्ध हस्त पुस्तिकाएं चलानी है। कक्षा एक मतलब नवीन नामांकन। अब एक चीज़ समझिए, पहले मैंने आपको बताया था कि कक्षा दो से पाँच तक जिसमें भी बेसलाइन आकलन करना है वो आप आकलन कर लीजिए और उसी कक्षा का नाम लिख दीजिए जिस कक्षा में मार्च में बच्चे हैं। अब देखिए, अप्रैल में बच्चों की कक्षोन्नति हो गई है तो एक वाला दो में पहुंच गया है, दो वाला तीन में, तीन वाला चार में, चार पाँच और पाँच वाला छः में। अब देखिए कैसे करना है उनका सबका ध्यान से देखना है आपको। कक्षा एक में अब जो अप्रैल में आएगा वो नवीन नामांकन वाला होगा। उस नवीन नामांकन वाले के लिए आपको समृद्ध हस्त पुस्तिका नहीं चलानी है, वो अकेला आएगा, सीधा आएगा, कक्षा एक में बैठेगा। अब जो कक्षा एक वाला था, यहाँ से देखिए, जो कक्षा एक वाला था मार्च में वो कक्षा दो में पहुंच गया है, कक्षा दो तीन वाले कक्षा तीन एवं चार में पहुंच गए, और कक्षा चार पाँच वाले, पाँच वाला छः में पहुंच गया, चार वाला पाँच में पहुंच गया। तो यहाँ पे इस तरीके से समझिए, अप्रैल में सबकी बच्चों की एक कक्षाएं बढ़ गई हैं। अब इसको, ये चीज़ को ध्यान में रखना है आपको। एक में आपको कैसे नवीन नामांकन को कैसे पढ़ाना है, आधारशिला, क्रियान्वयन, संदर्शिका, गणित एवं भाषा की से पढ़ाना है, और भाषा एवं गणित के लिए जो आपको प्रिंट समृद्ध प्रिंट रिच सामग्री भेजी गई है उससे पढ़ाना है, और गणित किट से पढ़ाना है। जुलाई तक का ये कार्यक्रम है। ठीक है, सभी विद्यालयों में आठ तरह की ये समृद्ध हस्तपुस्तिकाएँ भेजी गई हैं। तीन गणित की हैं, तीन भाषा की हैं और दो वर्कबुक हैं। देखिए, अभी जो कक्षा दो में बच्चे हैं, सबसे पहले हम भाषा का देखेंगे। तो कक्षा दो के जो बच्चे हैं उस वो कक्षा एक में थे मार्च में तो मार्च के हिसाब से ही आपको पढ़ाना है। शिक्षक संदर्शिका कौन सी यूज होगी? समृद्ध संदर्शिका कक्षा एक की और अभ्यास पुस्तिका कलरव एक की कार्य पुस्तिका जो है। अभी एनसीईआरटी का सिलेबस नहीं लग रहा है, जब एनसीईआरटी का सिलेबस लगेगा तब का तब देखा जाएगा, लेकिन अभी आपको कार्य पुस्तिका कलरव एक से ही कार्य कराना है। इसका बेस लाइन आकलन नहीं होगा, आपने नहीं किया बेस लाइन आकलन, एंड लाइन आकलन भी नहीं होगा भाषा में। कक्षा तीन, यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन है कि एंड लाइन आकलन होगा कि नहीं होगा, ये आपको बाद में बताया जाएगा, लेकिन अभी आप ये सोच के चलिए कि एंड लाइन आकलन नहीं है। कक्षा तीन, जो कक्षा दो थी पहले, तो इसमें समृद्ध संदर्शिका कक्षा दो तीन की चलेगी और अभ्यास पुस्तिका स्तर एक की चलेगी। कक्षा दो तीन की जो अभ्यास पुस्तिका है समृद्ध की, वो दो तीन वाली स्तर एक की चलेगी। बेसलाइन आकलन किया है आपने और एंड लाइन आकलन भी होगा। कक्षा चार में समृद्ध संदर्शिका कक्षा दो तीन की चलेगी, क्योंकि कक्षा चार पुरानी तीन कक्षा है, तो अभ्यास पुस्तिका स्तर दो की कक्षा दो तीन वाली जो है। कक्षा पाँच जो पहले कक्षा चार थी, तो चार में समृद्ध संदर्शिका कक्षा चार पाँच वाली की चलेगी और कार्य पुस्तिका कलरव चार की। ये चौथी क्लास है, पांचवी क्लास पास होकर चली गई है। अब हम गणित में देखते हैं। गणित में देखिए, जो कक्षा दो पहले कक्षा एक थी, उसमें समृद्ध संदर्शिका स्तर एक की चलेगी, जो कक्षा एक दो की थी। ऐसे कक्षा तीन में भी यही चलेगी, क्योंकि ये कक्षा दो है। एक एक क्लास कम समझ के इसको चीज़ को समझिए, ये कक्षा एक है, ये दो है, तीन है, ये चार है, उसी हिसाब से बिल्कुल वैसे ही एज इट इज़ चलेगा। ये आपने देख लिया होगा, ये समझ में आ रहा होगा अब तो क्लियरली। एक एक माइनस करके समझिए, कक्षा एक है तो एक में कोई ग्रुप नहीं है। ये कक्षा दो और तीन में शब्द के हिसाब से हमने दो स्तर बनाए थे, तो स्तर एक और स्तर दो हैं दोनों क्लास में। और कक्षा पाँच जो कक्षा चार है, इसमें हमने जो वाक्य था, रोहित के घर वाला जो वाक्य था, उसमें हमने दो स्तर बनाए थे, स्तर एक और स्तर दो। अब देखिए गणित में क्या है, ये कक्षा एक है, एक में कोई ग्रुप नहीं, कक्षा दो उसमें भी कोई ग्रुप नहीं है, और कक्षा तीन है, कक्षा तीन में हमने स्तर एक और स्तर दो के आधार पर बनाए, और ये कक्षा चार है, उसमें भी हमने स्तर एक और स्तर दो के हिसाब से बनाए। कक्षा पाँच में तीन स्तर थे, लेकिन वो पाँच तो चली गई है। अब देखिए शिक्षकों को क्या क्या क्वेश्चन हैं जो उनको परेशान करते हैं और वो बार बार पूछते हैं। पहला क्वेश्चन है, समृद्ध में आठ से लेकर दस हफ्ते की शिक्षण योजना दी गई है, जिन्हें शिक्षक को बच्चों की गति के अनुसार जुलाई अंत तक पूरा करना है। देखिए जुलाई अंत तक पूरा करना है, अगर जुलाई तक भी पूरा नहीं होता है तो फिर इसको आगे आपको बढ़ा सकते हैं, और देखिए अभी कोरोना चल रहा है, अभी पता नहीं कब तक अगर छुट्टी वुट्टी होती है या फिर फिफ्टी परसेंट बच्चे आते हैं तो भी फिर ये आगे तक बढ़ने की संभावना है, तो ये जुलाई से आगे भी जा सकता है। पाँच से कम शिक्षकों वाले विद्यालय में सांकेतिक ग्रुपिंग के अनुसार शिक्षक बदलाव कर सकते हैं। देखिए पाँच से कम शिक्षक जिसमें भी हैं, हर एक क्लास के लिए एक शिक्षक नहीं है, तो उसमें ये ग्रुप बना के आप ग्रुप वाइज भी डिवाइड कर सकते हैं और अपने उसमें रजिस्टर में लिख लें, बैठक रजिस्टर में कि किसको कौन सा ग्रुप दिया गया है। लेकिन हेडमास्टर एक चीज़ ध्यान रखें कि सब्जेक्ट वाइज डिवाइड नहीं करना है, क्लास को सब्जेक्ट वाइज डिवाइड नहीं करना है। अगर बच्चे देने हैं तो पूरे के पूरा प्रेरणा लक्ष्य हासिल करवाने की जिम्मेदारी उस टीचर की है। तो सब्जेक्ट वाइज का कॉन्सेप्ट नहीं है प्राइमरी स्कूल में, सब्जेक्ट वाइज बिल्कुल भी डिवाइड ना करें क्लास को। क्लास को पूरे के पूरे डिवाइड करना है। अगर टीचर ज़्यादा है, थर्टी के हिसाब से है, तो एक क्लास के दो दो पार्ट कर लीजिए, और लेकिन आ, उनको सब्जेक्ट वाइज आप डिवाइड नहीं कर सकते। देखिए अभी बच्चे पचास परसेंट उपस्थिति के दौरान बच्चों को गृह कार्य और ई पाठशाला के माध्यम से जोड़े रखने के अधिकतम प्रयास करने हैं, जिससे उपचारात्मक शिक्षण पूर्ण कर सामान्य पढ़ाई जल्द से शुरू की जा सके। तो ये आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए हैं। अगर आप कोई भी डाउट बचा है आपका तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thanks for watching.